हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। तो चलो आज हम बनाने वाले हैं ragi Chocolate cake. देखिए कितना हेल्दी cake है। इसमें ना हम शक्कर का यूज़ करने वाले हैं ना मैदे का। तो चलो स्टार्ट करेंगे। तो हम पहले कुकर रखेंगे गैस पे और इसे इसमें नमक डाल के 20 मिनट के लिए प्री हीट करने को रखेंगे। तो एक बाउल लिया है, उसमें हम 1 कप गुड़ लेंगे जो 164 ग्राम के आसपास है। फिर इसमें हम लेंगे 1 कप तेल। तेल मैंने राइस ब्रान ऑयल लिया है, तो ये है 192 एम एल, 192, 191 के आसपास। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करके लेना है। अभी इस प्रोसेस में हमारा जो गुड़ है वो अपने आप ही मेल्ट हो जाएगा। इसमें हम 4 अंडे डालेंगे और 4 अंडे डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। फिर लेंगे हम 1 कप मिल्क, दूध जो 233 एम एल है, इसे भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे। फिर जो ड्राई इंग्रेडिएंट है उसमें हमने 2 कप रागी का आटा लिया है, तो ये रागी का आटा है, इसे तो रागी का आटा 330 ग्राम है और उसमें आधा कप हम डालेंगे कोको पाउडर जो 50 ग्राम है। एक, 1 टीस्पून हम बेकिंग सोडा डालेंगे, 2 टीस्पून हम बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह छान लेंगे। देखिए इसे अच्छी तरह छानने के बाद हम इसे जो हमारा लिक्विड बनाया हुआ है उसमें हम मिक्स करेंगे। देखिए अभी इसमें हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, लम्स नहीं होने चाहिए। अभी जो दूध हमने लिया था, वो जो सब सामान हमने इसमें यूज़ किया है वो सब रूम टेम्परेचर पे ही यूज़ करना है, फ्रिज में का या गर्म कुछ यूज़ करना नहीं है। देखिए ये कंसिस्टेंसी चाहिए हमें cake की। तो बैटर हमारा तैयार है। अभी हमने 8 इंच का एक पैन लिया है, उसमें हमने बटर लगा लिया है, बटर लगा लिया है और उसमें हम हमारा जो बैटर है वो डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे बादाम के टुकड़े जो बेक करते वक्त नीचे चले जाएंगे। तो चलो अभी हम इसे बेक कर देंगे। 20 मिनट के बाद हमारा जो कुकर है वो अच्छी तरह गर्म हो चुका है। इसमें हम रिंग डालेंगे और हमारा जो बैटर वाला टिन है वो रख देंगे और इसे हम 40 से 40 मिनट तक अच्छी तरह बेक होने देंगे। हमने कुकर की सीटी निकाल दी है। देखिए अच्छी तरह हमारा cake बेक हो चुका है। ये जो ऊपर के आलमंड्स है वो मैंने बाद में रख दिए हैं, इसलिए कि वो बाद में क्रंची हो जाए और जो हमने बैटर में डाले थे वो नीचे गए हैं। तो देखिए हमने नाइफ डाल दिया है, वो अच्छी तरह क्लीन निकला हुआ है। तो अभी हम हमारा cake थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद नाइफ से, चाकू से हम अच्छी तरह साइड लूज कर लेंगे। देखिए अच्छी तरह लूज हो चुका है और थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे पलटी कर देंगे। देखिए अभी हमारा cake कितना मस्त निकल चुका है, कितनी अच्छी जाली आ चुकी है और बहुत स्पॉन्जी भी बन चुका है। अभी हम cake हमारा पलट लेंगे। देखिए कितना मस्त हमारा cake बन चुका है। खाने में तो टेस्टी है ही, दिखने में भी अच्छा है, बनाने में भी आसान है और हेल्दी भी है। ना शुगर है ना मैदा है, बिना शुगर और बिना मैदा के हमने ये cake बनाया हुआ है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छी तरह इसके जाली आ चुकी है और जो हमने आलमंड डाले थे, जो बादाम डाले थे, वो नीचे आए हुए हैं। देखिए कितने मस्त बन चुके हैं। तो जल्द से जल्द ट्राई कीजिएगा ये हेल्दी cake, बच्चों के लिए बहुत अच्छा है ये cake, ना मैदा है ना शक्कर है। तो ट्राई कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा।